नमस्कार आईपीएचआई के यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। बच्चे के मन में सबसे पहले जो सवाल होता है किसी भी करियर को चूज़ करने से पहले, वो होता है कि आगे जाके इसकी Opportunities क्या हैं और Scope क्या है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं paramedical कोर्सेज में Opportunities के बारे में, Scope के बारे में। इसमें हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले Paramedics है क्या, Paramedics कौन होते हैं। Paramedical हेल्थ सेक्टर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हेल्थ सेक्टर को सबसे ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। Paramedics की ज़रूरत हेल्थ सेक्टर में हर जगह होती है, चाहे वो लैब्स में हो, हॉस्पिटल्स में हो या डायग्नोस्टिक सेंटर्स में हो या फिर पॉलीक्लिनिक्स में हो। अब Paramedics के लिए आगे जो Opportunities हैं वो गवर्नमेंट सेक्टर में भी होती हैं और प्राइवेट सेक्टर्स में भी होती हैं। गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही सेक्टर्स में हर साल Paramedics के लिए काफ़ी सारी वैकेंसीज निकलती हैं। आप ऐसा समझ सकते हैं कि अगर hospital में टेन परसेंट डॉक्टर्स हैं तो नाइन्टी परसेंट Paramedics हैं। हेल्थ सेक्टर में जो एक्चुअल वर्कफोर्स होती है वो Paramedics ही होती है। इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Paramedics की हेल्थ सेक्टर में कितनी ज़्यादा डिमांड है। अभी आपने जॉब्स के बारे में जाना, इसके साथ साथ आपको पता होना चाहिए कि आप अपने खुद का काम भी शुरू कर सकते हैं। आप अपनी लैब खोल सकते हैं, डायग्नोस्टिक सेंटर खोल सकते हैं, यानी कि Paramedics की पढ़ाई करके आप एंटरप्रेन्योर भी बन सकते हैं। तो Paramedical Course करके आपके लिए गवर्नमेंट जॉब्स भी ओपन है, प्राइवेट जॉब्स भी ओपन है और एंटरप्रेन्योर बनने का भी आपका सपना पूरा हो सकता है। आप फ्रीलांसिंग जॉब भी कर सकते हैं। आप किसी भी एक जगह काम ना करके कई हॉस्पिटल्स या लैब्स के लिए काम कर सकते हैं। इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगी कि Paramedics की टीचिंग में भी बहुत ज़्यादा डिमांड है। सभी अपना अपना पाथ चूज़ करते हैं, कोई टीचिंग में जाता है, कोई हॉस्पिटल्स, कोई लैब्स। तो ये कोर्स करने के बाद हम अपना पाथ खुद बना सकते हैं। हमें बस ये जानना होगा कि इस फील्ड में Opportunities की कोई कमी नहीं है। I hope आप सभी को क्लियर हुआ होगा कि Paramedics है क्या और इस फील्ड में कितना Scope और Opportunities हैं। धन्यवाद।